Hello everyone, welcome to the channel Gyan Anveshan. मैं Sameeksha Singh. In this video we will discuss about Indian rivers. तो बेसिकली हम ब्रह्मपुत्रा और गंगा रिवर के बारे में डिस्कस कर चुके थे और बेसिक जो इन्फॉर्मेशन थी रिवर से रिलेटेड वो हम डिस्कस कर चुके थे प्रीवियस क्लासेस में। और आज की हम क्लासेस क्लास में डिस्कस करने वाले हैं Indus river के बारे में, यानी सिंधु नदी। जो सिंधु नदी है उसके बारे में हम डिटेल्ड इंफॉर्मेशन देखेंगे कि क्या-क्या जो आपके एग्ज़ाम्स में पूछी जाती है। ओके, तो गाइज़ ये क्लास हमारी सेवेंथ होगी आज की, और अगर आपने प्रीवियस क्लासेस नहीं देखी हैं तो आप देख लीजिएगा, जिससे आपका सब चीज़ सीक्वेंस में चलता रहे। अगर आप बीच से बीच देखोगे तो चीज़ें समझ नहीं आएंगी, आप कंफ्यूज हो जाओगे कि क्या चल रहा है। ठीक है, तो मैं playlist का जो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगी। ठीक है, ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। तो अगर हम बात करें Indus river की, यानी सिंधु नदी की, तो सिंधु नदी का जो ओरिजिन है, अगर हम बात करें इसके ओरिजिन की यानी उद्गम की, ठीक है, तो इसका उद्गम है चेमा युंगडुंग ग्लेशियर। ओके, काफ़ी अजीब सा नाम है चेमा युंगडुंग ग्लेशियर। तो आप इसे किसी निमोनिक के थ्रू याद कर लीजिएगा, क्योंकि थोड़े वियर्ड जो नेम्स होते हैं उनको याद करने में प्रॉब्लम रहती है। तो आप इसे याद कर लेना, कोई भी आप निमोनिक बना करके। ठीक है, जो कि अगर आप अगर ये पूछ लिया जाए कि आपसे कि चेमा जो युंगडुंग ग्लेशियर है वो बेसिकली है कहाँ पे, वो है तिब्बत में। ठीक है, अब इसके बाद आपसे अगर ये पूछ लेता है Indus river से कि इसका जो पाथ ऑफ फ्लो है वो क्या है, यानी ये कहाँ कहाँ होकर के बहती है, तो ये तिब्बत से शुरू होती है। ठीक है, तिब्बत के कहाँ से, चेमा युंगडुंग ग्लेशियर से स्टार्ट होती है। और हालांकि इस पर बहुत सारे डिबेट्स भी हैं कि ये चेमा से ही शुरू होती है या फिर किसी अदर से, लेकिन अगर आपसे एग्ज़ाम में पूछा है तो आप चेमा युंगडुंग ग्लेशियर ही लगाना। ओके, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो ठीक है। फिर ये आती है इंडिया में, एंड then ये फिर आती है पाकिस्तान में। ठीक है, अगर हम बात करें इंडिया की, तो ये इंडिया में कहाँ बहती है, ये बहती है ओनली इन लद्दाख।
ठीक है, लद्दाख में। और लद्दाख में भी कहाँ पर? बिटवीन लद्दाख एंड जास्कर श्रेणी, ठीक है, जास्कर जो रेंज है वहाँ पर। ओके, आपसे पूछ लेगा क्वेश्चन कि लद्दाख में भी कहाँ पर वो है, आपका आंसर रहेगा लद्दाख और जास्कर जो रेंज है यानी श्रेणी है वहाँ पर। ठीक है, अब बात आती है इसकी लेंथ की। बेसिकली इसकी जो लेंथ है कि इसका जो पाथ ऑफ फ्लो तो हमने देख लिया, जो पाथ की जो लेंथ है टोटल वो कितनी है, तो वो है हमारी 2880। ठीक है गाइस, ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिनको याद रखना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। आप ज़्यादा मैटर से ज़्यादा मैटर पे ध्यान मत दें, ठीक है, जितना आपके एग्ज़ाम में पूछा जाता है उतना पढ़ें, जिससे आपको कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होगी। अब इसमें आपका एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, ठीक है, कि कहाँ पर जो है Indus river यानी सिंधु नदी मैदानों में प्रवेश करती है। तो एक जगह का नाम है, उसका नाम है अटॉक, अटाक, अटाक भी कहते हैं, अटॉक भी कहते हैं। हिंदी में अगर प्रोनाउंस करें तो अटॉक कहलाएगा और इंग्लिश में सॉरी हिंदी में अगर हम प्रोनाउंस करें तो अटक कहलाएगा और इंग्लिश में करें तो ये अटॉक कहलाएगा। ओके, हिंदी में इसको अटक कहते हैं, इंग्लिश में इसको अटॉक कह देते हैं। ठीक है, तो अटक प्लेस है, अटक नाम की एक जगह है, कहाँ पर? पाकिस्तान में। ओके, जहाँ पर ये क्या करती है, मैदानों में प्रवेश करती है, मैदानों में प्रवेश करती है। ठीक है, मैदान यानी जो प्लेन एरियाज होते हैं, हिल एरिया से अलग जो प्लेन एरियाज होते हैं, जैसे अपना अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश का जो ये एरिया है, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट वाला जो एरिया, वो कैसा है, प्लेन एरियाज में आता है। ठीक है, ओके, और आपसे एक और पूछ लेगा, मिथनकोट नाम की एक जगह है, मिथनकोट नाम की एक जगह है जहाँ पर सहायक नदियाँ मिलती हैं। इसकी जो सहायक नदियाँ हैं वो आकर के क्या करती हैं, मिलती हैं। ठीक है, तो हम इसकी काफ़ी सारी सहायक नदी हैं, लेकिन कुछ ही सहायक नदियों से आपके क्वेश्चन बनते हैं, उन्हीं को हम अब डिस्कस करेंगे। ठीक है, सहायक नदी आकर मिलती है।
ओके, अच्छा, अब, अ, इसमें एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट इस रिवर से रिलेटेड एक ट्रीटी हुई थी। ट्रीटी, अ, अगर हम हिंदी में बोलें उसे तो एक संधि है, तो उसके बारे में देख लेते हैं। फॉर इंडिया, भारत के लिए ये क्या है, एक विवादित नदी है, ठीक है। किसके कारण, अ, किसके बीच में होगी, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में विवादित नदी है ये अब भी, लेकिन पहले भी थी, पहले ज़्यादा थी, जिसको ख़त्म करने के लिए, अ, एक ट्रीटी करी गई, एक संधि करी गई, जिसमें अगर हम बात करें इसकी संधि की तो सिंधु समझौते के नाम से ये संधि की गई थी। आपसे पूछ लेगा एग्ज़ाम में कि किस नाम से संधि करी गई थी, जो कि, अ, इस नदी पे जो विवाद है, सिंधु नदी पे, ठीक है, सिंधु समझौते के नाम से ये संधि जानी जाती है। ओके, तो अगर इस, इसकी डेट की बात करें तो ये की गई थी 1960 में, ठीक है। किसके द्वारा की गई थी? वर्ल्ड बैंक के द्वारा, done by World Bank, World Bank के द्वारा, ठीक है, विश्व बैंक जो है उसके द्वारा, ठीक है। अब इसी ट्री से, ट्रीटी से रिलेटेड आपसे कुछ क्वेश्चंस और पूछ लेगा। पहले इसको रफ कर लेते हैं कि क्या-क्या क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, पूछे भी जा चुके हैं। ओके, और ये जनरल जीके का भी क्वेश्चन में आता है, सिंधु जल संभो-, समझौता, जो जीएस वाला जो पोर्शन रहता है उसमें, तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये आपके लिए। ओके, तो अब हम देखते हैं कि, अ, सिंधु जल समझौता, सिंधु नदी का जो समझौता हुआ था, सिंधु समझौता, ठीक है, कब हुआ था? 1960 में। किसके द्वारा किया गया था? वर्ल्ड बैंक के द्वारा। तो इसमें कहा गया था कि इसकी जो नदियां हैं, अ, इट्स रिवर, इसकी जो नदियां हैं कौन-कौन सी?
सिंधु सहायक नदी है बेसिकली, ठीक है, और झेलम और चेनाब, ठीक है। तो पहला जो आपका जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो है जिसमें तीन नदियों को कंसीडर करके एक बात कही गई थी कि इसका जो अस्सी प्रतिशत जो जल होगा, अस्सी प्रतिशत जो जल होगा, एट्टी परसेंट जो वाटर होगा, वो कौन यूज़ करेगा? पाकिस्तान यूज़ करेगा, ठीक है। और बीस परसेंट जो होगा बाकी का जो बचा हुआ वो क्या, वो कौन करेगा? इंडिया करेगा, ठीक है। इन तीन नदियों का क्या पानी कौन यूज़ करेगा? अस्सी प्रतिशत पाकिस्तान यूज़ करेगा और बीस प्रतिशत कौन इस्तेमाल करेगा उसका? भारत करेगा, ठीक है। अब सेकंड जो कंडीशन इसमें रखी गई थी वो थी अदर थ्री जो ट्रिब्यूटरी है, सहायक नदी है किसकी? Indus river की, सिंधु नदी की। तो उसमें कहा गया था कि रावी, ब्यास और सतलज, तो ये जो तीन नदियाँ थीं इनके लिए कहा गया कि इसका, इन तीन नदियों का जो अस्सी प्रतिशत पानी है वो कौन यूज़ करेगा? इंडिया। और बीस प्रतिशत जो पानी है वो कौन यूज़ करेगा? पाकिस्तान, ठीक है। तो इस प्रकार इस नदी पे जो विवाद था इतने वर्षों से वो ख़त्म किया गया किसके द्वारा? वर्ल्ड बैंक के द्वारा। कौन सी सन में? उन्नीस सौ साठ में। बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। अब चलते हैं इसकी ट्रिब्यूटरीज पे। तो इसकी ट्रिब्यूटरी यानी इसकी जो सहायक नदियां हैं वो, तो इसकी कुछ सहायक नदी के बारे में देखेंगे। तो सबसे पहले हम इसकी जो सहायक नदी है चेनाब, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। कौन सी वाली? चेनाब, ठीक है। तो अगर हम बात करें चेनाब की, तो सबसे पहले हम एज यूजुअल इसके ओरिजिन के बारे में डिस्कस करते हैं कि इसका जो ओरिजिन है यानी उद्गम है वो कहाँ से है। अगर इसकी उद्गम की बात की जाए तो इसका जो उद्गम है वो है बारा लाचाला ग्लेशियर, बारा लाचाला ठीक है, तो इसका जो उद्गम है वो कहाँ से है? बारालाचा ला ग्लेशियर, जो कि कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, हिमाचल प्रदेश में जो बारालाचा ला ग्लेशियर है वहाँ से कौन सी नदी निकलती है? जो सहायक नदी है किसकी? सिंधु नदी की, वो है चेनाब। चेनाब नदी इस ग्लेशियर से निकलती है। ठीक है, अगर इसके पाथ की बात करी जाए, पाथ की, ठीक है, तो पाथ है इसका हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है, और इसके बाद है पाकिस्तान। ठीक है गाइज, मैं आपको वही पॉइंट्स बताती हूँ जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, नहीं तो बहुत कुछ है बताने के लिए। इनको मैप पे समझ समझ में समझने में और ज़्यादा दिमाग लगाना पड़ता है। ठीक है, अब आपसे एक और चीज़ इसमें पूछ लेगा कि इसकी जो ट्रिब्यूटरी है, मतलब इस चेनाब जो बेसिकली ये क्या है, मेजर ट्रिब्यूटरी है किसकी, और सिंधु, झेलम, रावी, ब्यास, सतलज, ये क्या है सब ये सिंधु नदी की जो है ट्रिब्यूटरी है, सहायक नदी है। लेकिन जो होता है कि मेजर और माइनर ट्रिब्यूटरी बेसिकली है कौन सी, तो चेनाब कैसी है, मेजर ट्रिब्यूटरी है, और इसकी फिर अदर सहायक नदी जो होती हैं, अदर जो ट्रिब्यूटरी हैं उनको हम देखते हैं। बेसिकली इट्स ट्रिब्यूटरीज। ठीक है, तो इसकी अगर ट्रिब्यूटरीज की बात करें तो पहली है कौन सी, झेलम। ठीक है, ओके, और दूसरी कौन सी आ जाती है आपसे पूछने के लिए एग्ज़ाम में, जो पूछ लेगा आपसे वो पूछ लेगा रावी। ठीक है, तो रावी में भी अगर रावी और झेलम में अगर आपसे पूछ लिया जाए इनके ओरिजिन का, तो इनका जो ओरिजिन होता है, झेलम नदी का जो ओरिजिन है यानी उद्गम है वो है वेरीनाग से, जो कहाँ पर है, जम्मू एंड कश्मीर में। ठीक है, जो कि कहाँ होकर के गुजरती है, इसका जो फ्लो है बेसिकली वो है वुलर लेक से। ठीक है, Wular lake. Okay, Wular lake भी कहाँ पर है, जम्मू एंड कश्मीर में। ठीक है, सीधी सी बात है, वेरीनाग जो जगह है वहाँ वो कहाँ है, जम्मू कश्मीर में, तो वुलर लेक भी कहाँ होगी, जम्मू कश्मीर में। ठीक है, और वुलर लेक के बारे में एक और एक और बहुत ही इम्पोर्टेंट फैक्ट है कि ये कैसी लेक है, इंडिया की सबसे बड़ी शुद्ध पानी की झील के नाम से जानी जाती है, ठीक है। और अगर बात करें रावी की, तो रावी जो है वो कहाँ से निकलती है? वो निकलती है रोहतांग पास से, ठीक है। आपने सुना होगा ना रोहतांग पास, जोजिला पास, तो ये पास होते हैं, ठीक है। तो रावी कहाँ से निकलती है? रोहतांग पास से, ठीक है। ओके, तो इसके बाद में आपका सतलज रिवर का और रह जाएगा, फिर इसके बाद आपका जो है ये लेक्चर आपका कंप्लीट हो जाएगा। एंड then आगे हम डिस्कस करेंगे जो साउथ इंडिया की जो नदियाँ हैं, महानदी, माही रिवर और नर्मदा रिवर, ठीक है, बहुत सारी नदियाँ हैं, हम उनको डिस्कस करेंगे और कोशिश करेंगे कि चीज़ों को हम जल्दी जल्दी कवर कर पाएँ। हालांकि आपके अभी दस बारह लेक्चर आपके हो जाने चाहिए थे, लेट हो गया, वो मे वो सब मेरी गलती की वजह से हुआ है कि मैंने आपको डेली लेक्चर्स प्रोवाइड नहीं किए, ठीक है। लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि डेली आपको लेक्चर्स दे दूँ, क्योंकि अभी टाइम भी बहुत कम है, आपका एग्ज़ाम भी आने वाला है REET का। ओके, तो चलिए इसकी जो अनदर ट्रिब्यूटरी है किसकी, सिंधु नदी की, कौन सी? सतलज रिवर, ठीक है। तो सतलज रिवर की अगर बात करते हैं हम, इसका जो ओरिजिन है यानी उद्गम जो है वो कहाँ से है? तिब्बत से, ठीक है। ओके, और इसका जो बेसिकली जो पाथ है, पाथ ऑफ फ्लो, तो ये कहाँ से निकलती है? तिब्बत से, ठीक है। तिब्बत से ये जाती है Himachal Pradesh, okay, and then ये जाती है पंजाब में, और फिर उसके बाद ये जाती है कहाँ? पाकिस्तान में। इसका जो बहने की जो आ, हम कह सकते हैं इसका जो पाथ है वो, ठीक है। ओके, अब हिमाचल प्रदेश में, आ, हिमाचल प्रदेश से एक चीज़ आपसे पूछ लेगा एग्ज़ाम में कि हिमाचल प्रदेश में बेसिकली ये कहाँ से प्रवेश करती है, ठीक है। तो एक दर्रा है जिसका नाम है शीप, शिपकिला, शिपकिला दर्रा, ठीक है, से प्रवेश।
प्रवेश सही लिखा है गलत लिखा है पता ही नहीं चल रहा। ठीक है, शिपकिला दर्रा से प्रवेश करती है। ओके, अब आपसे पूछ लेगा इसमें आ, सतलज रिवर में कि इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं, सतलज क्या है, वो भी एक क्या है, मेजर ट्रिब्यूटरी है किसकी, सिंधु नदी, सिंधु नदी की। ठीक है, तो इसकी जो ट्रिब्यूटरी है यानी आ, वो है व्यास नदी। ठीक है, ओके गाइस, तो ये चीज़ हो गया आपका। अब एक और चीज़ रह गई आपकी इसमें कि इसकी एक और नदी है, सिंधु नदी की एक और सहायक नदी है, कौन सी, श्योक नदी। हमने चेनाब के बारे में पढ़ा, सतलज के बारे में पढ़ा, और एक और नदी है श्योक नदी, जिससे कुछ और क्वेश्चन आपसे पूछ लेगा। ठीक है, तो वो भी देख लेते हैं हम कि क्या है इसके फैक्ट्स जो हैं आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। श्योक नदी, ठीक है, तो ये क्या है, आ, सिंधु की क्या है, सहायक नदी है। और श्योक नदी की दो नदियां हैं सहायक नदी, जिसमें से एक नदी का नाम है नुब्रा नदी। आपसे इतना ही पूछा जाएगा इसमें, इससे ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा। ठीक है, नुब्रा नदी। ठीक है, और दूसरी कौन सी है, गलवान नदी। ठीक है, तो ये क्या है, इसकी सहायक नदी है, किसकी, श्योक नदी की। ठीक है, ओके गाइज, तो ये आपका कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे साउथ इंडिया की जितनी भी रिवर्स हैं उनके बारे में, तो वो भी लगभग दो से तीन वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा। ये बहुत बड़ा टॉपिक था। ओके, तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, keep learning and be a explorer. Okay, thank you.